हेलो स्टूडिंस आज के स्वीडियो में हम डिस्कूस करने वाले हैं क्लास नाइन साइंस का चेप्टर नंबर नाइन ग्रिविटेशन का कोश्च नंबर थर्टी अब ऑल इस थो वर्टिकली अब वर्ड विद विलोसिटी 49 मीटर पर सेकंड देखो एक बॉल है और उसको करने का और वापस आने का टोटल हमें क्या पता करना है टाइन पता करना है तो सबसे पहले हम आगे इसकी निकाल लेते हैं, हमारे पास यहां पर पहले लिख लेते हैं, अब हमारे पास V क्या हो गई, 0, V 0 क्यों है, जब हमने इस बॉल को फेका ओपर की तरफ, तो एक पॉइंट ऐसा आता है, कि यहां पर रेस्ट में आता है, और उसके बाद यह नीचे आ जाता अब यहां पर G की वैल्यू मैं माइनस में लूँगी, क्यों माइनस में लूँगी, जब भी हम किसी ऑबजेक को ओपर फेकते हैं, तो हम ग्रेविटेशन के अगेंस भेज रहे हैं, अगर कोई अबजेक नीचे आता है, ग्रेविटी किसी भी चीज को अपनी तरफ नीचे थीचती है, लेकिन हम अबजेक को ऊपर फेक रहे हैं, तो ग्रेविटी के अगेंस काम कर रहे हैं, इसलिए हमारे पाल्स G क्या होगी, माइनस में होगी, ठीक है हमें पता क्या करना है, हाइट पता करना है, तो सबसे पहले हम लगा लेते हैं, मोशन का फॉर्मूला, V स्केर माइनस U स्केर, इस एक्वल टो 2AS होता है, लेकिन यहाँ पर हम 2GH लिखेंगे, क्यों लिखेंगे, जो यहाँ की ग्रेविटी और अग्सेरेशन नहीं है, यहाँ अग्सेरेशन द्यू टू ग्रेविटी है, इसलिए ग और डिस्टेंस नहीं, यहाँ पर हम क्या ले रहे हैं इसलिए आपर होगा H, V की वैल्यू हमारे पास 0 है, U की वैल्यू हमारे पास 49 स्केर है, इस एक्वल टो क्या लिख देंगे हम, 2 मल्टिप्लाई, माइनस 9.8, G की वैल्यू हमारे पास माइनस 9.8 है, मल्टिप्लाई हाइट हमें पता करना है, यह तो 0 ही हो गया, यहाँ पर म 49 को हम अलग-अलग चाहें लिख देते हैं, यहाँ पर 49, मल्टिप्लाई 49, इस एक्वल टो, 2 मल्टिप्लाई, क्या होगा हमारे पास, माइनस 9.8, ठीक है, अब आगे देखते हैं, हम यहाँ पर सीधे माइनस से माइनस को कैंसल कर देते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा, अभी हमारे पास यहाँ पर हाइट है, ठीक है, तो उसके बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, h is equal to, यह जो वैल्यू है, यहाँ पर अगर हम h को इधर लेके जाते हैं, h को मेरे इस डिजिट को मिदर लेके जाते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास क्या जाएगा, 49 तो यहां पर आगे इसको solution करते हैं जब आप इसकी cutting वगएरा करोगे तो और multiply करोगे तो यहां पर आपकी आ जाएगी multiply करके cutting करके यहां पर आपका जाएगा 245 upon 2 ठीक है तो यहां पर देख लिया पॉइंट अठाके 10 कर देना और जिससे आप पसमें की multiply करके cutting करना तो यह डिजिट आ जाएगी और जब आप इसको divide करोगे तो आपका आ जाएगा 122.5 मीटर या आगी हमारी हाइट ठीक है next अब हमें पता करना है time तो time के लिए हम next point के लिए time के लिए हम क्या formula लगाएंगे time के लिए हमारा लगेगा V is equal to u plus gt जो motion का हमारा दूसरा यह वी हमाराम से टी इंकल सकते ना तो यहाँ पर इस formula से निकाल लेंगे तो वी की वैल्यों हमारे पास तो 0 यह उसका तो कोई मतलब भी नहीं यू हमारे पास 49 है चीक है उसके वाद यहाँ प्लस है तो यहाँ जाके क्या हो गया यह minus हो गया और यह जो है multiply में था इसलिए यहाँ पर क्या हो गया यह divide हो गया ठीक है इतनी बात समझ है अब minus से minus सीधी जी बात हो गई जब आप इसको पॉइंट टाके यहाँ 0 लगा दो और जब इसको divide करोगे आप तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 5 तो यहाँ पर टाइम है तो 5 हम क्या लिखेंगे second ठीक है तो यह टाइम हमारा सिर्फ किसका आया एक साइड का टाइम आया हमें उपर जाने का और नीचे आ 2 multiply T कितनी अपने पास यहाँ पर 5 तो कितना आ गया यहाँ यहाँ पर यहाँ पर आ गया 10 अभी इस टाइम में इस लिक्या लिखेंगे हां second ठीक है वह बहुत easy numerical है I hope आपको समझ आ गया हो तो यहाँ पर screenshot लेना चापते हो तो screenshot ले लो और इसको solve कर लो ठीक है और किस्रेंस I hope video helpful लोगियो वीडियो को like share करना मिलते next video में पापाय